नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel the Cricket Solutions. The Cricket Solutions में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज का टॉपिक है how to play international T twenty leagues, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि उसका प्रोसेस क्या होता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है और uh, बहुत सारी चीजें उसके बारे में। तो चलो शुरुआत करते हैं आज की वीडियो। उसके पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और अगर ये वीडियो पसंद आया तो उसे एक छोटा सा लाइक जरूर कर दीजिए। Thank you very much. और uh, चलो शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहली चीज, जब भी एक T twenty international T twenty league जो होती है उनका एक पोर्टल ओपन होता है रजिस्ट्रेशन का, जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म में फिर आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, आप आ, आपका प्लेइंग लेवल क्या है, जैसे आप लिस्ट ए प्लेयर हो या आप इंटरनेशनल प्लेयर हो वगैरह वगैरह, ठीक है। फिर आपका passport copy as a document attach करना पड़ता है, फोटोग्राफ करना पड़ता है। उसके बाद आपको नीचे एक ब्रैकेट दिया जाता है कि कितने प्राइस में आपको ड्राफ्ट में जाना है, तो वो एक पोर्टल होता है, पोर्टल में इंफॉर्मेशन पूछी जाती है। तो वो सब करने के बाद वो सबमिट होता है। वो आपको सबमिट करने के बाद आपको ईमेल आ जाती है कंफर्मेशन ऑटोमेटेड, अगर प्रोविजन वो लीग ने करके रखा है तो, कि आप ऑलरेडी यहाँ पे रजिस्टर हो चुके हैं, thank you for your registration वगैरह होता है ना, ऑटोमेटेड वैसा आपको मिल जाता है। तो ये हो गई उसकी पहली स्टेप। अब दूसरा, उसके बाद क्या होता है, उसके बाद ये जो जितना भी जैसे आप रजिस्टर करते हैं ना, क्योंकि मैं t20 leagues का हिस्सा रह चुका हूं, इसीलिए मैं आपको ये प्रोसेस गारंटेड बता सकता हूं। जैसे आप रजिस्टर करते हो वो एक एक्सेल शीट से कनेक्टेड होता है डेटा, वो कनेक्टेड होता है लीग ऑर्गेनाइजर के पास। तो उसके बाद एक, दो, दो सौ, सात सौ, आठ सौ, हजार ऐसे प्लेयर एक टाइम पे रजिस्टर हो जाते हैं। अब वो हजार प्लेयर रजिस्टर होने के बाद या दो हजार प्लेयर रजिस्टर होने के बाद वो जो पर्टिकुलर फाइल होती है लीग ऑर्गेनाइजर फ्रेंचाइजीज को भेजता है कि रहे ये रहे दो हजार नाम जो ये आ, इतने कंट्रीज से, इतने बेस प्राइस पे, इतने प्लेइंग रोल से ऑलरेडी रजिस्टर यहाँ पे हो चुके हैं। उसके बाद सारी फ्रेंचाइजीज मिनिमम 200 से 200 नाम, जैसे एक्सवाईजी टीम हो गई वो एक 200 नाम बताएगी कि हमको ये प्लेयर ड्राफ्ट में चाहिए, एबीसी एक टीम बताएगी मुझे एक 200 ये वाले 200 प्लेयर ड्राफ्ट में चाहिए। उसके बाद वो पर्टिकुलर चीज उनको लीग ऑर्गेनाइजर को हर फ्रेंचाइजी मेल करती है। उसके बाद लीग ऑर्गेनाइजर ये देखता है कि कितने कॉमन नेम्स है सिक्स टीम्स में, तो वैसे वो शॉर्टलिस्टिंग होती है, ठीक है। वो होने के बाद ऑक्शन सॉरी ड्राफ्ट में आपका नाम सामने दिखता है स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। उसके बाद अगर कोई टीम इंटरेस्टेड होगी तो आपको लेगी, और अगर नहीं है तो कीप ट्राइंग। तो यही एक बेसिक प्रोसेस होता है। इससे इसमें कोई और इसमें एक्चुअली प्लेयर के कंट्रोल में ज्यादा कुछ होता भी नहीं है। Definitely they can hire a services of cricket agent, उसमें उसमें कोई दो राय नहीं है। बट प्लेयर के हाथ में या एजेंट के हाथ में उसके मैक्सिमम यही है कि they can get registered and then he can market and market his profile and show कि why this player is valuable for this particular teams in that particular tournament. तो यही है, यही एक थोड़ा सा आपको वाकिफ कराना था कि कैसे इंटरनेशनल टी ट्वेंटी लीग में आप खेल सकते हो। तो मोस्ट इंपॉर्टेंटली रजिस्ट्रेशन प्रोसेस होता है उनका, जो आपको फॉर्म भरना पड़ेगा, क्योंकि जो प्लेयर रजिस्टर्ड नहीं होता वो कभी आपको ड्राफ्ट में नहीं दिखेगा। He has to complete that registration before the end of that particular period. So यही बताने के लिए मैंने आज सोचा आपके लिए थोड़ा सा एक uh, अलग टॉपिक पे वीडियो बनाऊं, और होप uh, आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और अगर पसंद आया है तो इसे लाइक जरूर करिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Thank you very much for watching this video. जय हिंद।